Hello students, welcome to my YouTube channel. बारहवीं पास के लिए एक और गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन आ चुका है, वो है UPSC NDA II। ये एनडीए का एग्ज़ाम है, नेशनल डिफेंस एकेडमी का। ये एग्ज़ाम यूपीएससी साल में दो बार कंडक्ट करवाती है। ये इस साल का दूसरा बार जो एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है उसका नोटिफिकेशन कल जारी हुआ है। तो आइए इसमें देख लेते हैं कि एग्ज़ाम का Syllabus क्या है, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको और किस डेट तक आपको अप्लाई करना है, Exam कब होगा। देखिए ये है ऑफिशियल नोटिस और यहाँ आप देख सकते हैं इसे कल की डेट पे रिलीज़ किया गया है। ये एग्ज़ाम फॉर्म भरने का लास्ट तारीख 29 जून है। अब यहाँ पर देखेंगे अप्लाई आपको कैसे करना है। अप्लाई आपको इस वेबसाइट पे जाके करना है upsconline.nic.in में। यहाँ आपको जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसके लिए डिटेल्स यहाँ पे दी हुई है। आपको आईडी कार्ड लगेगा, Aadhaar card, voter card, PAN card, passport, driving licence, school photo, ये जो भी इनमें से आपके पास जो भी चीज़ है वो आपको लगेंगी। ये मैंने आपको बता दिया। 29 तारीख के शाम के 6 बजे तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, 29 जून। अब देखिए ये एग्ज़ाम पहली चीज़ ऑफलाइन में होता है, जहाँ पे ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ही यूज़ करना होता है। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहती है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पे एग्ज़ाम में मोबाइल फ़ोन लेके जाना पूरा बैन होता है। अब देखिए यहाँ पर यूपीएससी जो ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगी वो 5 सितंबर 2021 को कराएगी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स विंग्स के लिए। और जो यहाँ पे इंडियन नेवल एकेडमी कोर्स है उसका एग्ज़ाम 2 जुलाई को कराएगी। ठीक है, यहाँ पे दो एग्ज़ाम डेट हैं, 148 कोर्सेज के लिए और 110 one one tenth Indian navy course के लिए फ्रॉम सेकेंड जुलाई। ये आप देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे टोटल पोस्ट है नेवल एकेडमी के लिए 370 है, जिसमें से आर्मी के लिए 208 है, यहाँ 42 नेवी के लिए, 120 एयर के लिए। और नेशनल एकेडमी स्कीम इसके लिए 30 है, यानी कि टोटल 400 पोस्ट जो है यहाँ पे निकला है। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे सेंटर दिया हुआ है, तो यहाँ पे हर स्टेट के जो कैपिटल है वहाँ पे सेंटर होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे छत्तीसगढ़ में रायपुर में सेंटर है, मध्य प्रदेश में भोपाल में सेंटर है, इसी तरीके से ऐसी सेंटर्स रहते हैं। अब देखिए एज लिमिट क्या है। एज लिमिट यानी 2 जनवरी 2003 से 1 जनवरी 2006 तक। कहने का मतलब ये है कि इस डेट के बीच अगर आपका डेट ऑफ बर्थ आता है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
अब रही बात, आगे देख लेते हैं कि क्या इस साल के जो स्टूडेंट पास आउट हुए हैं, जो इस साल बारहवीं पास किए हैं, क्या वो स्टूडेंट भर सकते हैं? अगर उनका रिजल्ट 24 जून के पहले पहले तक आ जाता है, मार्कशीट आ जाती है, तो ही वो अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो इस साल अप्लाई नहीं कर सकते, वो अगले साल अप्लाई ज़रूर कर सकते हैं। और जो क्लास इलेवेंथ में पढ़ रहे हैं वो भी Students इसको अप्लाई नहीं कर सकते। अब देखिए क्या इस एग्ज़ाम की फ़ीस है, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है candidate S T S C son of N O C specify below who are mention are required to pay forty sorry hundred rupees. यहाँ पे लिखा है कैंडिडेट इनको हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर पे करना है। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ऑप्शन है कि आप net banking, debit card, Visa, Master card किसी का भी यूज़ करके कर सकते हैं, या फिर ऑफ आप पे बाय कैश ऑफलाइन भी पे कर सकते हैं। उसके लिए आपको चालान लेके जाना होगा बैंक में। वैसे आप ऑनलाइन ही पे करें तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि ऑनलाइन पे करने से ऐसा है कि आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये दो स्टेजेस में एग्ज़ाम्स होते हैं, आप सब जानते हैं। अगर आपने ये रिटर्न, मतलब जो आपका जो ये एग्ज़ाम होगा रिटर्न एग्ज़ाम क्विज वाला जो एमसीक्यू फॉर्म में, अगर आप वो क्लियर कर लेते हो, आप सेकेंड स्टेज के लिए क्वालिफाई हो जाते हैं। यहाँ और देखेंगे हम, एडमिट कार्ड आपको खुद ही मिलेगा, कोई कुरियर या पोस्ट से आपको नहीं भेजा जाएगा, यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है। तो अब यहाँ पर हम देख लेते हैं सबसे मेन और ज़रूरी चीज़ वो है एग्ज़ाम का Syllabus और एग्ज़ाम में कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने घंटे का पेपर होगा। तो देखिए मैथमेटिक्स आएगा और जनरल एबिलिटी टेस्ट। मैथमेटिक्स ढाई घंटे का होगा, जनरल एबिलिटी टेस्ट भी ढाई घंटे का। 300 मार्क्स का रहेगा मैथमेटिक्स, जनरल एबिलिटी 600 मार्क्स का, यानी टोटल 900 मार्क्स का रहेगा आपका, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप भी रहेगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में रहेगा। तो देख लेते हैं एक बार मैथमेटिक्स का Syllabus. ये है algebra, matrices, determinant, trigonometry, analytical geometry of 2D and 3D, differential calculus, integral calculus, vector algebra, statistics and probability. English, अब ये बात करते हैं, वो पार्ट वन था mathematics, part two general ability test. ये मैं बताना चाहूँगी कि आपने जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स पढ़ा है, ये उसी से रिलेटेड Syllabus है जो कि इस एग्जाम में आते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे पार्ट टू की, जनरल एबिलिटी टेस्ट। इसमें इंग्लिश का बहुत ही मेजर पोर्शन रोल रहता है। उसके बाद यहाँ आता है जनरल नॉलेज, देख सकते हैं आप इंग्लिश 200 मार्क्स की पूछी जाएगी 600 में। फिर आता है 400, 400 में पार्ट बी जनरल नॉलेज, जिसमें आएगा फिजिक्स, फिजिक्स का आप Syllabus देख सकते हैं, chemistry, general science, history, geography, ये सब कुछ आपका यहाँ पे रहेगा। फिर स्टेज टू में जैसे आप क्वालिफाई करते हैं स्टेज टू आपका होगा उसके भी प्रोसेस आपको इसमें दिए हुए हैं, जो कि आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है। तो आप इसे ध्यान रखिए कि आपको ओ एम आर शीट मिलेगी, इस तरीके से आपको बबल करने होंगे जब आप एग्ज़ाम फॉर्म में भरने बैठेंगे तो। और आपको ब्लैक पेन का यूज़ करना है यहाँ पे। तो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करिए। इसकी डेट्स जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं और यहाँ पे 29 जून जो है वो लास्ट डेट है इस एग्ज़ाम को भरने की। इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड्स कुछ दिए हुए हैं, लाइक आपका चेस्ट कितना होना चाहिए, आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए वो 70 मीटर में। तो आप इसे एक बार ज़रूर पढ़ें, तो आपको पूरा डिटेल इस नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। ये नोटिफिकेशन आप यूपीएससी एनडीए करके डालिए, आपको फर्स्ट में ही यूपीएससी एनडीए का ये ऑफिशियल नोटिस मिल जाएगा। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो बताया आपको समझ आएगा और आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा और आप इस फॉर्म को ज़रूर फिल आउट करेंगे क्योंकि एग्ज़ाम फ़ीस बहुत ही कम है। एग्ज़ाम ऑफलाइन होता है, एग्ज़ाम आपको बता दिया गया है कि कब होगा। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जो भी बताया आप लोग के लिए वाकई हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस वीडियोज़ के लिए। Thank you so much watching this video.